Everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. आज ये लाइन तो मैं बोल नहीं सकता कि आपको मजा आया होगा क्योंकि आज मेरी खुद की लग गई थी। बिकॉज देखो व्यू हमारा जो था astro तो कॉन्ट्रा गया ऑफ कोर्स, तो कॉन्ट्रा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉन्ट्रा आइडेंटिफाई करना इजी है। प्रॉब्लम ये हुई कि कॉन्ट्रा आइडेंटिफाई करने के बाद भी आ, मतलब हमारे जो पोजीशंस थे तो थोड़े से हमको धोखा दिए। वैसे ग्रीन तो निकल गए हम, that is what we, that is what matters. मेरे को अगर मैंने स्क्रीनशॉट भी डाला, अगर आप देखोगे मेरा एट नाइन थाउजेंड के आसपास आज का प्रॉफिट है, but that is like after recovering the loss. Otherwise रोज का प्रॉफिट तो आपको पता है कितना होता है। सो, देखो मेरी खुद की ट्रेडिंग में बताता हूँ, और मैंने कल क्या बोला था वो एक बार डिस्कस करते हैं, राइट। आपको अगर याद होगा मैंने यहाँ पे एक लेवल दिया था 42,700 के आसपास। मैंने बोला था कि ये अपनी डे एंड की एक टारगेट होनी चाहिए। मार्केट ज़्यादा भावनाओं में बह गया तो 800-900 भी जा सकता है, provided that it goes like this, right, it goes like this, that that was our view. ये जो बाइंग वाला पोजीशन सिनेरियो था ये इसका उल्टा हुआ है, which is basically the astro contra. But anyway मेरी जो एक बाइंग थी वो यहाँ पे थी, ये गैप फिल के बाद ये बाइंग को मैंने रखा भी था एंड मैंने स्टॉप लॉस इसका काटा यहाँ पे, तो इसने मेरे को काफ़ी आइडियली एक अच्छा खासा लॉस दे दिया था। उसके बाद मेरी जो दूसरी बाइंग थी, मैंने आज कोई पी नहीं लिया, ऑल सी। दूसरी जो बाइंग थी वो यहाँ पे थी, ये टच एंड गो लेवल है, ये पीवाईडी था आज का। अगर आप देखोगे this is a wonderful buying, मेरे ख्याल से अराउंड 80 पॉइंट्स, 80-90 पॉइंट्स यहाँ पे मिले थे, और उसी ने ये जो लॉस था ना, यहाँ पे 50-60 पॉइंट का लॉस हुआ था, उसी ने कवर कर लिया कि मैं अल्टीमेटली 20 पॉइंट्स का प्रॉफिट में था। Now the reason, if you remember what I told, कि आज का जो रेंज होगा वो रेंज इस ये बॉक्स का होगा। हाउएवर हमारा व्यू ये था कि मार्केट नीचे से ऊपर जाके बॉक्स कवर करेगा, ऐसे करेगा, which did not happen, right, okay. But range इसी बॉक्स का था, और Nifty का भी अगर देखोगे रेंज इसी बॉक्स का ही है। अगर आप देखोगे बार बार बॉक्स में आके, और मैंने बॉक्स का बॉटम भी आपको दिया था अगर याद होगा, 850 का बॉटम दिया था, और अगर आप देखोगे ये बॉटम में मार्केट ने कितना स्ट्रगल किया इसको नीचे तोड़ने के लिए। ये ये लेवल इतना इजी नहीं था तोड़ने के लिए, अदरवाइज ये जैसे फॉल हो रहा था ये बह जाता इधर, राइट। हाउएवर हमने ये बोला था कि जब भी बॉटम ऑफ द बॉक्स आएगा, अगर आप पोजिशनल बाय में हो तो आपके स्टॉप लॉस मार्केट में लगने चाहिए, ओके, सिस्टम में लगने चाहिए। अब आज जिसने नहीं लगाया कल लगा लेना एक बार, ठीक है, क्योंकि इसके बाद मार्केट बेयरिश होने के चांसेस काफी हाई हैं, राइट।
Bank Nifty में भी सेम है, ये बॉक्स के नीचे मार्केट बियरिश होने के चांसेस हैं। हमारी जो प्राइस एक्शन ट्रेडिंग होगी, हम लोग ट्रेड कैसे कर सकते हैं? अभी देखो ये जो सेल है ये तो अपने इंडिकेटर ने ऑलरेडी बता दिया, मार्केट जब यहाँ पे मूव हो रहा था मैंने यहीं पे काटा था। द रीजन कि यहाँ से मार्केट गिरने वाला था, इतना बड़ा गिरेगा नहीं गिरेगा we don't know, but यहाँ तक तो मार्केट आ ही जाता गिर के, right. I did not take that trade, over trading हो जाता, ऑलरेडी एक पोजीशन लॉस में था, राइट। आ, ये वाला ये हमने रिकवर किया था, तो रिवेंज ट्रेडिंग करने का कोई मतलब नहीं बनता है, तो मैंने ये छोड़ दिया, but it was a wonderful trade to take, ठीक है। आज आइडियली हमारे प्लानिंग के हिसाब से आपके दो ट्रेड होने चाहिए थे, एक तो ये, ओके, दूसरा जो बाइंग है ये, एक पी और एक्स, ये सी एक आपकी कॉन्फिडेंट होनी चाहिए थी और ये पी आपकी एक कॉन्फिडेंट होनी चाहिए थी। यही दो ट्रेड प्लान के हिसाब से बनते थे, even if it went against our daily views, pattern views, right. ये दो फिर भी आप बहुत इजीली ले सकते थे मार्केट, ओके। मैंने एक लिया ये वाला, right. Anyway coming to tomorrow's trading, कल मार्केट क्या कर सकता है? देखो कल मार्केट तो ऐसे भी astro timings के हिसाब से भी अगर देखेंगे, आज कॉन्ट्रा हो गया, कल होगा कि नहीं होगा पता नहीं, बट कॉन्ट्रा हो ना हो, इसमें दो पैचेस सेल दो पैचेस बाय के हैं, ठीक है। तो कॉन्ट्रा हो भी गया तो भी रेंज बाउंड ही मेरे को दिख रहा है, unless the moves are really really big, okay. तो हम लोग वेट करते हैं। देखो मेरे हिसाब से पर्सनली शायद मैं कल ट्रेड ना करूं ऑप्शन बाइंग में, ओके, ऑप्शन बाइंग में शायद मैं ट्रेड ना करूं कल, हाई पॉसिबिलिटीज है, या फिर करूंगा तो टाइमर लेवल पे, कॉम्बो पे, एक्सट्रीम लेवल पे करूंगा, ओके। एक्सट्रीम लेवल आपके दो या तीन है। पहली एक्सट्रीम लेवल है ये, ठीक है, 41,818, और दूसरा एक्सट्रीम लेवल है 41,520। ये दोनों लेवल जब भी टच करेगा और ये पहला एक घंटा का मार्केट डाउन साइड रह जाता है, गैप अप हो गैप डाउन हो डजेंट मैटर, तो मैं एक अटेम्प्ट करूंगा बिटवीन दिस टेन फोर्टी सॉरी 12:15 के आसपास। ये एक अटेम्प्ट हमारा हो सकता है यहाँ से और यहाँ से अटेम्प्ट हो सकता है फॉर ए बाइंग 50 से 60 point in option ATM at least. तो वही सेफ ट्रेडिंग करूंगा, ज़्यादा नहीं करूंगा मैं। और दूसरी चीज़ है, अगर मार्केट ऊपर चला जाता है हमारे हिसाब से नेगेटिव की जगह पॉजिटिव हो जाता है या गैप अप होके पॉजिटिव हो जाता है, राइट। मार्केट अगर ये लेवल क्रॉस करता है तो यहाँ से 522 से 719, ये 200 पॉइंट की एक ट्रेड आपकी हो सकती है। यहाँ से यहाँ तक का ट्रेड ये एक आपकी कॉन्फिडेंट ट्रेड बनेगी, टाइमिंग अगर मैच हो गया और दूसरी कॉन्फिडेंट ट्रेड जो बनेगी आपकी आइडियली यहाँ से और यहाँ से टाइमिंग के हिसाब से अराउंड ट्वेल्व थर्टी जिस भी लेवल से होगा एक बाइंग आपकी बन सकती है, ये भी हंड्रेड फिफ्टी टू हंड्रेड पॉइंट की बाइंग बन सकती है। Now this this sell zone that you are looking at here, this is still valid guys, okay, this is still valid. Very high chances है कि अगर मार्केट नीचे से ऊपर जा रहा है तो इसी लेवल पे मार्केट दोबारा आपको सेल देते हैं। एक हंड्रेड हंड्रेड फिफ्टी पॉइंट्स तो बहुत इजीली मार्केट दे सकता है। So that would be our one of the third trade that we would like to take. यही तीन ट्रेड करूँगा, बाकी बीच में अगर कुछ होगा तो स्ट्रैडल ही बेटर है एक्चुअली, ठीक है। और Nifty में भी अगर देखोगे यही सेल जोन बनाए अठारह हजार के आसपास मोटा मोटा, ओके। और डाउन साइड में मैंने यहाँ पे एक बाई जोन बनाया, अगर आप देखोगे सेवनटीन थाउजेंड सेवन सिक्सटी फोर, जो जिस बॉटम से हमने फ्राइडे को फ्राइडे को ऊपर गए थे उस बॉटम जोन से भी आप बाय कर सकते हो। बट इस बार अगर आप बाय कर रहे हो तो पचास पॉइंट के आसपास का टारगेट लेना, ज़्यादा मत लेना, ट्रेल करोगे तो हंड्रेड पॉइंट भी आ सकता है। So that would be one buying around twelve thirty, twelve fifteen के बाद। और मार्केट अगर ज़्यादा बह गया तो सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास, सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास अराउंड ट्वेल्व फिफ्टीन में आप बाय कर सकते हो, provided that the first half is first session of one hour is negative, अगर ये होता है, राइट। एक चीज मैंने क्या बोली थी वीकली वीडियो में कि मंडे मार्क हमारा वीकली वीडियो सही होने के लिए एक ही कंडीशन है, वो कंडीशन इसके मार्केट में मंडे को बड़ा फॉल नहीं होना चाहिए, और मार्केट में वही हुआ है। हमने जो हमें जिसका डर था वही हुआ है कि मार्केट में मंडे को बड़ा फॉल हुआ है। और मैंने बोला था कि ये इसी बॉक्स में खेलेगा, ये ऊपर से नीचे आया, हम लोग नीचे से ऊपर लेके जा रहे थे उसको। नाउ ये ऊपर से नीचे आया है, the price action is negative, okay, price action is negative, no doubt about that. तो क्या हम सेल ऑन राइज में रहेंगे मार्केट में? That is the first question intraday वालों के लिए। Ideally I would, I mean जैसे मैं बोला रेंज बाउंड होगा, दोनों साइड मिलेगा आपको, सेल भी मिलेगा बाय भी मिलेगा। सेल के लिए जैसे bank Nifty में मैंने जो एक सेल का लेवल दिया है वो ये दिया है, राइट, forty two thousand four fifty, ये जो लेवल है, ये लेवल फोर फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड, ये फिफ्टी पॉइंट का जोन में सेल आ सकता है, टाइमिंग के हिसाब से देख के लेना है। Nifty में भी सेम सेल अठारह हजार के आसपास ही आएगा, ओके।
ये अगर लेना है तो आप ले सकते हो, but rest of the scenarios मेरे हिसाब से लेवल और टाइमिंग को अगर सिनारियो को मैच करूँ, I would, uh, be comfortable in buying, क्योंकि बाइंग के रिएक्शंस होंगे। That's my personal view, I might be wrong. Buying के रिएक्शंस होंगे, टच एंड गो लेवल में रिएक्शंस होंगे, जैसे ये एक टच एंड गो लेवल है और ये एक टच एंड गो लेवल है, 17,600, 17,700 मोटा मोटा, ठीक है, टच एंड गो लेवल है, ये भी टच एंड गो लेवल है। इस लेवल से मार्केट ऊपर जाने की हाई पॉसिबिलिटीज है, बट शायद बढ़ा ना जाए। That is the only thing, that is the only thing. Okay, now market अगर, अ, जैसे मैंने कल बोला था, मार्केट को अगर पॉजिटिव रिएक्शन देनी है तो ये फ्राइडे के स्विंग के ऊपर क्लोज होना चाहिए, वो नहीं हुआ। अगर मार्केट को नीचे जाना होगा तो बॉक्स को तोड़ेगा, वो आज नहीं तोड़ पाया, कल देखते हैं तोड़ेगा या नहीं तोड़ेगा। मार्केट अगर बॉक्स के नीचे 2-3 घंटा सस्टेन कर जाता है तो हम लोग सेल ऑन राइज व्यू में जा सकते हैं। Those are the clear plans, right? Okay, now market हमें जैसे चाहिए था वैसे नहीं बनाया, but these are all, all were in our plans, right? तो अभी मोटा मोटा व्यू आपका, अ, अल्ट्रा बुल का तो हो नहीं सकता अनलेस मार्केट गैप अप करके ऊपर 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 निकल जाए, वो है तो अलग बात है। तो उसको अगर मैं इग्नोर कर दूँ, मेरा व्यू अभी सेल ऑन राइज का होना चाहिए मोटा मोटा। हाउएवर इंट्राडे में मैं बाइंग लेवल पे रिएक्शंस पे दे रहा हूँ, which would be scalping, it would not be a long holding buying intraday में। ओके, वो ध्यान में रखना आपको। ना ये वीक में मैं बुल कब बनूँगा, मैं बुल अभी जैसे मैंने ये बॉक्स को, बॉक्स के लिए आपको बोला था, राइट, आइडियली, क्योंकि अभी ये बॉक्स के नीचे से ऊपर जा रहा है। I would be comfortable market अगर 18,000 के ऊपर एक 2-3 घंटा सस्टेन कर जाए, फिर मैं बाय ऑन डिप्स का सोचूँगा, अदरवाइज नहीं सोचूँगा। सिमिलरली देखो, पैटर्न के हिसाब से अपने व्यू बनाना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इंट्राडे। सिमिलरली bank Nifty में जब तक मार्केट 42,500 के ऊपर 2-3 घंटा सस्टेन नहीं करता, तब तक मेरा बाय ऑन डिप्स का व्यू नहीं बनेगा। क्लियर एवरीबॉडी, राइट? बाकी जो होगा देखेंगे, एक्सट्रीम लेवल पे ही ट्रेड करना। देखो ऑप्शन बायर जो हैं, तो मेरी बात याद रखना कि एक्सट्रीम लेवल जो मैंने दिए हैं उन्हीं पे ट्रेड करना, वेट करके ट्रेड करना, ठीक है। जैसे मैंने आज यहाँ तक वेट किया और यहाँ से लुक एट द मार्केट का रिएक्शन, है ना। ये सबको पता है पिवट से मार्केट रिएक्शन कर लेता, जिनको पता है उन्होंने लिया होगा। ये बीसी था आई थिंक, बॉटम सेंट्रल था, ये टच करके एकदम मार्केट ऊपर गया और 20 मिनट में ही आपके पैसे बन गए, है ना। हमारे लॉस रिकवर होके प्रॉफिट भी आ गया। तो उस तरह के रिएक्शंस पे बाय करो, बीच में घुस के कोई फायदा नहीं है, ठीक है। स्पेशली कल वेडनेसडे का व्यू अलग से देखेंगे, बट कल के लिए मेरे ख्याल से एग्जैक्ट लेवल टच पे बाइंग रिस्क लेना is far far better compare to price action के बेस पे रिस्क लेना। तो इस एरिया में मेरी कोई बाइंग सेलिंग नहीं होगी, यहाँ पे बाइंग होगी या तो यहाँ पे बाइंग होगी, या तो यहाँ पे सेलिंग होगी, या तो यहाँ पे सेलिंग होगी, right. That would be my trade plan. बाकी जो होगा लाइव में देखेंगे। Thank you very much, good night, जय माता दी। बट पर्सनली अगर आप मेरे को पूछोगे, today has been a difficult day for me personally. अगर ये तुक्का नहीं चलता तो आज तो मेरा रेड में ही था। <laughs> एनीवे, जय माता दी, ग्रीन करने के लिए थैंक यू वेरी मच।